Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it.
Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगा कि मैंने आपको पिछले वीडियोस में बताया था कि आप अपना लोगो चेंज कैसे कर सकते हैं। मैंने ये नहीं बताया था आप अपना लोगो कैसे बना सकते हैं, और मैंने आपको ये भी बताया था कि आप banner चेंज कैसे कर सकते हैं। मैंने ये नहीं बताया था आप banner बना कैसे सकते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा आप अपना banner कैसे बना सकते हैं और लोगो कैसे बना सकते हैं। और मैं एक और एडिटिंग का app लाया हूँ जिसका नाम है kinemaster, जिसका आपने सुना होगा। मैं kinemaster का आपको अगले वीडियो में बता दूंगा। अगले वीडियो में आपको मैं थोड़ा kinemaster के बारे में जानकारी दूंगा। तो चलिए अभी अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमें सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाके एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है लोगो मेकर। आपको लोगो मेकर सर्च करना है। फिर आपको ये जो फर्स्ट पे आपको दिख रहा है लोगो एक्सपोर्ट मेकर, उस पर क्लिक करना है, और कोई सा नहीं, सिर्फ यही वाले पे। फिर इसको आपको सिंपली डाउनलोड करना है। मेरा ये डाउनलोड है तो मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ। फिर जब हम इसको ओपन करेंगे तो एक इस, इस टाइप से ओपन होगा। फिर उसके बाद आपको अगर आपको कोई सी इमेज को करना है तो आप सेव से कर सकते हैं, और अगर आपको टेम्पलेट्स, टेम्पलेट्स, अगर आपके पास कोई से टेम्पलेट्स है जो फ़ोटोज़ में, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। और अगर आपको इसमें ही बनाना है तो क्रिएट पे आपको क्लिक करना होगा। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद आप कोई सा भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से और यहाँ से, एक लोगो से और एक एस नाम की ये जगह लिखी है फ़ोटोज़ में, यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ एक इमेज, ये वाली। फिर आप यहाँ टेक्स्ट के ऑप्शन पे जाके यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मैं लिखता हूँ मेरे चैनल का नाम। मैंने अपने चैनल का नाम लिख दिया। फिर आपको ऐड पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद आपको अपना टेक्स्ट, कौन सा आपको टेक्स्ट चाहिए, जिस टाइप का भी आपको टेक्स्ट चाहिए आप वहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर अगर आपको इसका कलर चेंज करना है तो आपको यहाँ पे कलर में जाना है। ब्लैक पे वाइट अच्छा लगेगा तो मैं यहाँ पे ब्लैक से वाइट को सिलेक्ट कर सकता हूँ, वरना आप यहाँ से कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे शेडो करनी है, ग्रेडियंट करना है, स्ट्रोक, जो भी आपको करना है आप कर सकते हैं। फिर उसके बाद, उसके बाद आपको ओपेसिटी कितनी रखनी है, हंड्रेड। देखिए अगर हम ज़ीरो पे रख देते हैं तो ओपेसिटी मतलब होता है आपको इसको दिखाना कितना है, जो दिखना कितना चाहिए उसे कहते हैं ओपेसिटी।
उसे ओबेसिटी कहते हैं। फिर उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे सेव का ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ से आप सेव कर दीजिए। फिर आपका प्रोजेक्ट कुछ ही देर में सेव हो जाएगा। फिर अब मैं आपको बताता हूँ banner making app के बारे में। आपको सिंपली एक और एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, उसका नाम है banner making app. मैंने उन दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ से जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन जब आप खोलेंगे तो उसमें दो लिंक मिलेंगी, उनमें से एक banner की है, एक लोगो की है, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। या फिर आप सिंपली प्ले स्टोर पे जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं banner मेकर ऐप को। जो ये आपको फर्स्ट पे दिख रहा है उसे ही आपको डाउनलोड करना है। मैंने इसे डाउनलोड कर रखा है। ये एक बहुत कमाल का ऐप है। ये ऐसे लोड होता है। फिर उसके बाद इसमें ऐड भी आ, इसमें ऐड आते हैं। फिर ये देखिए, ये ये कोई एड्स नहीं है, ये सारे बैनर्स हैं। ये जो आपको दिख रहे हैं ये सारे बैनर्स हैं। आपका जिस टाइप का भी banner है आप यहाँ से करा लगा सकते हैं। फिर अगर आपको खुद से ही बनाना है तो आप यहाँ से माई डिज़ाइन से करके कम मतलब अगर आप ये माई डिज़ाइन पे जाके कर सकते हैं, क्रिएट your own से। क्रिएट your own पे जाके आप खुद से कोई कोई सी इमेज सेलेक्ट करके कुछ भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, और फिर मैंने आपको बताया था आप क्रोम पे जाके चेंज कर सकते हैं आप पहले, लेकिन आपको सेव भी करना होगा। चलिए मैं आपको banner making app का एक बार एग्जांपल भी दिखा देता हूँ। जैसे मैंने सिंपली इसमें से खोला ये वाला banner, फिर उसके बाद रुकिए मैं आपको दूसरा खोल के दिखाता हूँ, ये खुल नहीं रहा है, ये वाला स्पेस वाला। फिर उसके बाद उसके बाद आपको इसमें यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा एडिट का, हमको वहाँ पे क्लिक करना है एडिट पे। फिर एडिट पे क्लिक करने के बाद कुछ ही देर में यहाँ पे खूब सारे ऑप्शन आ जाएंगे, आप यहाँ से लग कर सकते हैं। टेक्स्ट से, टेक्स्ट से आप देख, आपको टेक्स्ट में क्या लिखना है आप वो लिख सकते हैं। जैसे मैं लिखता हूँ don't miss science project, लेकिन ये ऐसा है, देखिए ये इस, अगर इसको क्रॉस कर दीजिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे अगर आपको यहाँ लगाना है गेम मास्टर जहाँ पे लिखा है, तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से दिखेगा आप, आपको don't miss science project. Done, right click, देखिए कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे। फिर अब, अब इसे आपको करना होगा, अब आप यहाँ से भी कर सकते हैं, आप इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं, ऊपर नीचे ले जा सकते हैं। फिर आप सिंपली इस पर क्लिक करना होगा। रुकिए मैं अभी इसको क्लिक करवाता हूँ, रुकिए।
यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे टेक्स्ट करना होगा, जो भी आपके चैनल का नाम है या फिर आपको जो भी टेक्स्ट करना है उसको टेक्स्ट कर सकते हैं। फिर आपको सिंपली ऐसा नीचे करना है, फिर ये हो गया। और आप चाहें तो इसको ऊपर भी लगा सकते हैं, इसको ऊपर लगा सकते हैं। फिर उसके बाद उसके बाद आपको इसका फॉन्ट कैसे करना है, मतलब किस टाइप की आपको इसकी राइटिंग चाहिए, ऐसे कौन से टाइप की। फिर उसके बाद आपको ये, अगर आपको पीछे जाना है तो इस एरो से जा सकते हैं। फिर उसके बाद आपको कलर कौन सा कौन सा सेलेक्ट करना है, कलर रेड, जैसे मैं सिंपली यहाँ से रेड वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ। सॉरी वो गलती से क्रॉस तब गया, मैं अभी उसको सही कर देता हूँ फिर से। रुकिए बस दो मिनट। फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं ये मेरा बन गया है पूरी तरीके से। फिर आप यहाँ से कंट्रोल से इसको शिफ्ट कर सकते हैं, कहाँ पे आपको ले जाना है, किस साइड आपको ले जाना है, आप यहाँ से शिफ्ट कर सकते हैं। फिर आपको सिंपली यहाँ पे सेव का ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ से सेव कर दीजिए। फिर आपको जिस टाइप का चाहिए एच डी या ओरिजिनल, मैं ज़्यादा से ज़्यादा ओरिजिनल पे क्लिक करता हूँ। फिर ये ऐड आएगा और फिर आपका सेव हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Bye friends.